हेलो बच्चों, आज की क्लास में हम डिस्कस कर रहे हैं Construction of tangents यानी स्पर्श रेखाओं की रचना। तो अब एक वृत्त पर, एक सर्कल पर हम tangents कैसे कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं, आज हम यही सीखेंगे। तो क्वेश्चन है, draw a circle of radius 6 centimetre from a point 10 centimetre away from its centre, construct the pair of tangents to the circle. यानी 6 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए, केंद्र से 10 सेंटीमीटर दूरी पर एक बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखा युग्म की रचना कीजिए। तो सबसे पहला काम तो जिस वृत्त पर हमें ये टेंजेंट ड्रॉ करना है, स्पर्श रेखा खींचनी है, हमें वो वृत्त बनाना है। यानी हमें 6 सेंटीमीटर का, 6 सेंटीमीटर का सर्कल ड्रॉ करना है। तो अब हम अपने कंपास को 6 सेंटीमीटर स्ट्रेच कर लेते हैं। तो ये हो गया हमारा 6 सेंटीमीटर। अब सबसे पहला काम 6 सेंटीमीटर का सर्कल बना लेते हैं। तो अब हम 6 सेंटीमीटर का सर्कल ड्रॉ कर रहे हैं। तो ये हमारा 6 सेंटीमीटर का सर्कल कंप्लीट। तो इस तरह से हमने 6 सेंटीमीटर का सर्कल बना लिया ये। अब सेंटर से, यानी जहां हमने कंपास को रखा था वो हो गया हमारा सेंटर, तो उसको हम नेम कर देते हैं ओ। तो ये है हमारा सेंटर और इसे नेम कर दिया ओ। सेंटर से यानी केंद्र से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर, यानी 10 सेंटीमीटर हमें सेंटर से मेजर करना है। तो हमने यहां से 10 सेंटीमीटर मेजर किया और हमें 10 सेंटीमीटर कहाँ मिल रहा है, ये आ गया हमारा 10 सेंटीमीटर। इस पॉइंट को हम नेम कर देते हैं P। ये हमने P नाम रख दिया इसका। अब यहां से हमें क्या करना है, हमें ड्रॉ करने हैं tangents. तो सबसे पहला काम, ये जो पॉइंट हमने मार्क किया है इसे हम ज्वाइन कर देते हैं, यानी इनको दोनों बिंदुओं को हम मिला देंगे तो हमारे पास एक लाइन सेगमेंट आ जाता है। तो ये हो गया हमारा लाइन सेगमेंट, रेखाखंड। अब हमें इस लाइन सेगमेंट का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का मतलब लंब समद्विभाजक। तो अब हम कंपास को आधे से ज्यादा खोलेंगे। ये हमने खोल लिया, P पे रखा, एक आर्क लगा दी और नीचे भी हमने लाइन के एक आर्क लगा दी। अब Q पे रख के उतना ही कंपास को खोले खोले हमने एक और आर्क लगाई जो पहली आर्क को कट कर रही है, और नीचे भी हमने एक चाप लगा दी जो पहली चाप को काट रही है। अब ये जो हमें दो पॉइंट्स मिले हैं चाप को काटते हुए या आर्क को काटते हुए, एक तो ये पॉइंट और ये पॉइंट, इन दोनों पॉइंट्स को मिलाते हुए हम एक लाइन खींच लेते हैं। तो ये हमने लाइन खींच ली, ये आ गई हमारे पास लाइन।
अब ये जो नया पॉइंट मिला है इसको नेम कर देते हैं ओ डैश। ओ डैश क्यों किया है? क्योंकि अब हम एक सर्कल यहाँ से ड्रॉ करने वाले हैं और उसका रेडियस क्या रहेगा? रेडियस होगा ओ डैश से ओ तक ले सकते हैं या फिर हम ओ डैश से पी तक का भी डिस्टेंस ले सकते हैं। अब हम इससे यहाँ से एक सर्कल ड्रॉ कर देते हैं। तो ये हमारा सर्कल है जो पी से होते हुए वापस ओ पे पहुंचेगा। ये बन गया सर्कल। अब ये जो सर्कल है ये हमारे फर्स्ट सर्कल को, यानी जो पहला वृत्त था हमारा ओरिजिनल, उसे जिन टू पॉइंट्स पे कट कर रहा है, हम दो वो दोनों पॉइंट्स ले लेते हैं। एक ले लिया हमने ए और दूसरा पॉइंट ले लेते हैं बी। बस अब क्या करना है, पी को ए से ज्वाइन करना है और पी को बी से ज्वाइन करना है। तो ये हमने पी को ज्वाइन कर दिया ए से और इसी तरह हम पी को ज्वाइन कर देंगे बी से। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, पेयर ऑफ टेंजेंट, यानी स्पर्श रेखाओं का युग्म। और इसमें सबसे मजेदार चीज क्या है, जो हमने हमारे सर्कल वाले चैप्टर में, वृत्त वाले चैप्टर में सीखा था कि बाह्य बिंदु से, एक एक्सटर्नल पॉइंट से जब हम tangents ड्रॉ करते हैं, स्पर्श रेखाएँ, तो उनकी लंबाई बराबर होती है। यानी जो लंबाई हमें यहाँ पर एपी की मिलेगी और वही लंबाई हमें यहाँ बीपी की भी मिलेगी, जो दोनों ही 8 सेंटीमीटर्स आ रहे हैं। ये भी 8 सेंटीमीटर आ रहा है और ये भी 8 सेंटीमीटर आ रहा है। तो बन गया टेंजेंट। अब देखते हैं एक और एग्जाम्पल। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, draw a pair of tangents to a circle of radius 5 centimetre which are inclined to each other at 60 degree. यानी 5 सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त पर ऐसी दो स्पर्श रेखाएँ खींचिए जो परस्पर 60 डिग्री कोण पर झुकी हो। यानी यहाँ पर हमें जो एंगल tangents के बीच में दिया हुआ है वो हमें 60 डिग्री दिया हुआ है। तो एक रफ फिगर बना के देखते हैं कि ये हमारा एक सर्कल है, यानी वृत्त है। यहाँ बाहर से हम टेंजेंट इस तरह से हमें ड्रॉ करने हैं कि ये कोण जो है ये 60 डिग्री का हो। तो अब हम जरा ध्यान करें हमारा सर्कल वाला चैप्टर, जिसमें हमने सीखा था कि ये तो हमें पता है ये लंबवत होते हैं, 90 डिग्री का कोण होता है क्योंकि परपेंडिकुलर हैं। तो यहाँ पर ये एंगल और ये एंगल, इन दोनों का सम क्या होता है, 180 डिग्री। यानी 60 प्लस ये जो एंगल है इसे x माने तो ये 180 डिग्री होना चाहिए। तो it means x जो हो गया वो 120 डिग्री का होगा, तभी तो ये 60 और 120 मिलके 180 होगा। तो यही कॉन्सेप्ट यूज करके हम अब सेंटर पे बनाएँगे एंगल 120 डिग्री का। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। तो सबसे पहला स्टेप क्या है, हमें बनाना है एक सर्कल और वो भी उसका कितना होना चाहिए रेडियस, 5 सेंटीमीटर, यानी उसकी त्रिज्या 5 सेंटीमीटर। तो कंपास को हमने 5 सेंटीमीटर ये स्ट्रेच कर लिया।
और अब हम इससे एक सर्कल ड्रॉ करते हैं। तो ये हमने लिया और यहाँ पर ये फाइव सेंटीमीटर का सर्कल ड्रॉ कर दिया। तो ये हो गया हमारा सर्कल। अब जब सर्कल हमने ड्रॉ कर लिया, अब हमें क्या करना है, सेंटर पे यानी इसके केंद्र पर 120 डिग्री का 120 डिग्री का एंगल बनाना है। तो वो कैसे करेंगे हम? हम पहले तो इसका एक त्रिज्या ड्रॉ कर लेते हैं, एक रेडियस ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमने इसका रेडियस ड्रॉ कर दिया, इसको नेम कर दिया, ये तो सेंटर है ओ, और इसे नाम दे देते हैं हम ए। ठीक है, अब हम ओ ए पे यानी ओ पॉइंट पे सेंटर पे बनाना है ना, तो ओ पे हम 120 डिग्री का एंगल बनाएँगे। तो 120 डिग्री का एंगल बनाना हमें आता है, कैसे बनाते हैं हम? ये हमने लिया और कंपास को थोड़ा सा खोल के हम क्या बनाते हैं, एक सेमी सर्कल बना देते हैं। तो ये हमने सेमी सर्कल बना दिया। अब कंपास को उतना ही खोले खोले, पहले हमने एक आर्क लगाई जो वन हमारी कितनी होगी, 60 डिग्री की, फिर हम एक और आर्क लगा देंगे तो वो हो गई हमारी 120 डिग्री की। तो अब इन दोनों चाप वाला बिंदु जो है हमारा, यानी ये जो बिंदु है और इस सेंटर को मिलाते हुए हम एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। तो ये हो गई हमारी लाइन। तो ये जो हमारा एंगल बना है ये हो गया 120 डिग्री यानी 120 डिग्री का कोण। इस पॉइंट को हम नेम कर देते हैं बी। अब नेक्स्ट काम क्या करना है हमें, नेक्स्ट स्टेप है कि ए और बी पे हमें 90 डिग्री के एंगल कंस्ट्रक्ट करने हैं। तो 90 डिग्री का एंगल भी हमें बनाना आता है, कैसे बनाते हैं हम? ये हमने ए पे रखा और यहाँ से एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर देते हैं। तो अब हमने सेमी सर्कल ड्रॉ कर लिए हैं। अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा कंपास को ज्यादा खोल के इस 180 डिग्री का सेमी सर्कल यानी 180 डिग्री, अब उसको हम अगर एंगल बाइसेक्ट कर दें, उसका कोण समद्विभाजक खींचेंगे तो हमें 90 डिग्री का कोण मिल जाएगा। तो वही हम यूज करते हुए यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बना रहे हैं और ये हमने लाइन खींच दी। अब इसी तरह से हम यहाँ रखेंगे और एक लाइन चाप हमने यहाँ लगाई और उस चाप को कट करते हुए दूसरी चाप हमने ये लगा दी। अब हमारे पास दो बिंदु मिल गए हमें, अगेन दो पॉइंट्स मिल गए, एक यहाँ पर और एक यहाँ। अब इन दोनों पॉइंट्स को, ए को हम इस पॉइंट से मिलाते हुए लाइन खींचेंगे तो हमें 90 डिग्री का एंगल मिलेगा। तो ये हमने इन दोनों को ज्वाइन करते हुए एक लंबी लाइन ऐसे स्ट्रेच खींच दी।
ये हो गई। इसी तरह हम बी और जो ये यहाँ का पॉइंट है, इन दोनों को मिलाते हुए एक लाइन खींचेंगे। तो ये हमने ये खींच दी लाइन। तो अब क्या हुआ, यहाँ पर ये तो एंगल आ गए हमारे 90 डिग्री के, यानी 90 डिग्री के, और ये जो पॉइंट है ये वो पॉइंट है जिस पे से टेंजेंट ड्रॉ किए गए हैं और इनके बीच का जो एंगल है ये है 60 डिग्री। आप चाहो तो इसे डी से भी मेजर करके चेक कर सकते हो कि आपकी कंस्ट्रक्शन ठीक हुई है या नहीं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है construct a tangent to a circle of radius 4 centimetre from a point on the concentric circle of radius 6 centimetre and measure its length. Also verify the measurement by calculation. यानी 4 सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त पर 6 सेंटीमीटर त्रिज्या के एक संकेंद्रीय वृत्त के किसी बिंदु से एक स्पर्श रेखा की रचना कीजिए व उसकी लंबाई मापिए, परिकलन से जांच कीजिए। यानी पहले हमें कंस्ट्रक्शन करनी है और फिर न्यूमेरिकल कैलकुलेशन से हमें ये जांच करनी है, वेरीफाई करना है कि जो हमारी लेंथ आई है वो एग्जैक्ट है या नहीं, यानी करेक्शन करेक्ट है या नहीं। तो सबसे पहले तो हम कैलकुलेट, Constructions करते हैं हमारे tangents की। तो सबसे पहली चीज यहाँ पर हमें दिया कॉन्सेंट्रिक सर्कल, यानी संकेंद्रीय जिनका सेंटर सेम होता है। तो पहला सेंटर जो है हमारा है, मतलब जो पहली त्रिज्या है वो है 4 सेंटीमीटर की, यानी कंपास को अब हमें 4 सेंटीमीटर स्ट्रेच करना है। तो हमने कंपास को ये 4 सेंटीमीटर खोल लिया। अब सबसे पहले हमने ये रखा कंपास को यहाँ सेंटर और 4 सेंटीमीटर का एक सर्कल बना लिया, यानी हमारा वृत्त। तो ये हो गया 4 सेंटीमीटर का वृत्त। अब संकेंद्रीय का मतलब ये है कि जो हमें यहाँ सेंटर मिला है ये ओ, ये जो हमारा सेंटर है ओ, इसी पे रखकर अब हमें 6 सेंटीमीटर वाला सर्कल भी ड्रॉ करना है। यानी अब कंपास को हम 6 सेंटीमीटर स्ट्रेच कर लेते हैं। तो अब कंपास हम खोल लेते हैं हमारा 6 सेंटीमीटर। तो ये हमने 6 सेंटीमीटर से स्ट्रेच कर लिया। तो हम स्केल से बिल्कुल एग्जैक्ट लेना, नहीं तो हमारे डायमेंशंस गड़बड़ हो जाएंगे। तो ये 6 सेंटीमीटर आ गया। अब पहले वाले ही सेंटर पे रखते हुए हम एक सर्कल और बनाएंगे। तो ये बन गए हमारे कॉन्सेंट्रिक सर्कल, या जिसे हम संकेंद्रीय वृत्त भी कहते हैं। तो ये हो गया हमारे। अब हमें बाहर के सर्कल से, यानी ये जो हमारा 6 सेंटीमीटर वाला सर्कल है उस पे एक पॉइंट से हमें सर्कल पे, अंदर वाले सर्कल पे क्या खींचने हैं, टेंजेंट यानी स्पर्श रेखा। तो अब हम यहां से ये ले लेते हैं डिस्टेंस जो है हमारा ये 6 सेंटीमीटर का है ना, ये बड़े सर्कल का जो रेडियस है, त्रिज्या जो है, हमने ले लिया कि बड़े सर्कल पे ये पॉइंट है हमारा P, जहाँ से हमें टेंजेंट ड्रॉ करने हैं, यानी स्पर्श रेखाएँ ड्रॉ करनी हैं। तो मेथड वही जैसे हमने फ़र्स्ट क्वेश्चन में किया था, हमें इसका खींचना है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर यानी लंब समद्विभाजक। तो हम कंपास को आधे से ज़्यादा खोलेंगे, एक हमने चाप ऊपर लगाई, एक नीचे, उतना ही खोले खोले अब हमने ओ पे रखा और पहली आर्क को काटते हुए और आर्क लगा दी। अब जब हमने इन्हें काटा तो हमें मिल गए दो नए पॉइंट्स, एक ये पॉइंट मिल गया और एक ये पॉइंट। अब हमें क्या करना है, इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करना है। तो अब हम इन्हें ज्वाइन कर देते हैं। ये हमने कर दिया इन्हें ज्वाइन। अब ये जो नया पॉइंट यहाँ इंटरसेक्शन का मिला, ये हो गया हमारा ओ डैश। और अब ओ डैश को सेंटर लेते हुए क्या करना है, एक और सर्कल खींचना है जिसका रेडियस होगा ओ डैश से लेके ओ तक, यानी ये। और यहाँ पर अब हम ये सर्कल ड्रॉ कर देते हैं। तो ये हुआ हमारा सर्कल जो P से पास होगा और हो गया हमारा सर्कल ड्रॉ। ये हो गया कंप्लीट सर्कल। अब ये सर्कल जो है हमारे इंटरनल सर्कल को, जो आंतरिक हमारा वृत्त है, उसको जो चार सेंटीमीटर वाला हमने ड्रॉ किया था ना, उसको इन दो पॉइंट्स पे कट कर रहा है। इसको हम नेम दे देते हैं ए और इसे नेम कर देते हैं बी। अब बस P को ए से ज्वाइन करना है और P को बी से ज्वाइन करना है। तो ये हमने P को ए से ज्वाइन किया और P को अब हम B से ज्वाइन कर देते हैं। तो यहाँ पर हमें पेयर ऑफ़ टेंजेंट मिल गया। अब हमें इसे वेरीफाई करना है, यानी इसकी लेंथ देखनी है कि हमारे टेंजेंट की लेंथ क्या आई है और फिर उसे हमें वेरीफाई करना है कि क्या वो सही आया है या नहीं। तो अब यहाँ पर यहाँ पर हमें क्या लेंथ मिल रही है, हमें मिल रहा है अप्रोक्सीमेटली 4.4, थोड़ा सा 4.4 से ज्यादा ये हमें यहाँ पर इसकी लेंथ मिल रही है। तो अब हम कैलकुलेशन से चेक कर लेते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम O और A को भी ज्वाइन कर देते हैं। तो हमने ये O और A इन दोनों पॉइंट्स को भी ज्वाइन कर दिया। ये हो गया अब हमारे पास। आप ध्यान से देखें तो हमारे पास है ट्रायंगल ओ ए पी, जिसमें एंगल ए जो है वो है 90 डिग्री का, यानी ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, समकोण त्रिभुज। ये हो गया 90 डिग्री का एंगल, ये है हमारा ओ। अब ये जो साइड है ये है जो हमारा अंदर वाला सर्कल है, 4 सेंटीमीटर वाला सर्कल, उसका रेडियस, तो इसकी लेंथ हो गई 4 सेंटीमीटर। और ये जो साइड है ये है हमारा बड़े वाला सर्कल जिसका रेडियस है 6 सेंटीमीटर। तो हम यहाँ से अब एपी निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे हम एपी? पाइथागोरस यूज करके। तो यूजिंग पाइथागोरस, पाइथागोरस द्वारा तो अब हमारे पास क्या आ जाएगा, जो हमारा ए पी स्क्वायर है वो हो गया O P square minus O A square. ये हमारा ए है, तो ओ पी की वैल्यू है सिक्स यानी छह का स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर, तो ये हमारे पास कितना आया, छत्तीस माइनस सोलह, तो ये हो गया बीस। तो ए पी क्या हो जाएगा, रूट बीस, या हम इसे लिख सकते हैं टू रूट फाइव सेंटीमीटर। अब रूट फाइव की वैल्यू जो है वो एग्जैक्ट तो है नहीं हमारे पास, हम अप्रोक्सीमेट वैल्यू ले रहे हैं, तो हमारे पास आया टू इंटू रूट फाइव जो है वो टू पॉइंट टू के अप्रोक्सीमेटली इक्वल आ गया, तो आ गया आंसर यहाँ पर फोर पॉइंट फोर सेंटीमीटर। और यहाँ पे जब हम मेजर कर रहे थे तब भी हमारा अप्रोक्सीमेटली फोर पॉइंट फोर सेंटीमीटर आ रहा था। तो हो गया कैलकुलेशन से भी ये प्रूफ। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट है question number two, draw a circle of radius three centimetre, take two points P and Q on one of its extended diameter each at a distance of 7 centimeter from its center. Draw tangents to the circle from P and Q. यानी तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए, इसके किसी बढ़ाए गए व्यास पर केंद्र से सात सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित दो बिंदु P और Q लीजिए और इन दोनों बिंदुओं से हमें वृत्त पर क्या करनी है, अब स्पर्श रेखा खींचनी है। तो सबसे पहला काम क्या करना है, हमें तीन सेंटीमीटर का हमारा वृत्त खींचना है। तो कंपास को हम तीन सेंटीमीटर स्ट्रेच कर लेंगे और हम अपना तीन सेंटीमीटर का एक वृत्त बना लेंगे। तो ये हो गया हमारा थ्री सेंटीमीटर का सर्कल, यानी हमारा तीन सेंटीमीटर का वृत्त, और ये बन गया हमारा सेंटर ओ। अब हमें क्या कहा गया है कि सेंटर से मतलब केंद्र से इसके एक्सटेंडेड डायमीटर यानी दोनों तरफ हम इसके व्यास को बढ़ाएं तो सात सेंटीमीटर की दूरी पर, यानी अगर हम सात सेंटीमीटर को बीच में लेते हैं तो सात सेंटीमीटर इस तरफ यानी ये पॉइंट, और सात सेंटीमीटर हमारा राइट हैंड साइड पर यानी हमारा ये पॉइंट। तो इन पॉइंट्स को हमें नेम करना है, ये है P और ये है Q। तो ये है हमारा एक्सटेंडेड डायमीटर यानी बढ़ाया गया व्यास। व्यास तो यहां तक था, सिर्फ सर्कल के पॉइंट्स पर था, लेकिन अब हमने उसे बढ़ा दिया। इन दोनों पॉइंट से हमें क्या करना है, हमें ड्रॉ करने हैं tangents यानी हमारे स्पर्श रेखाएं। तो तरीका वही, पहले हमने यहां रखा, एक चाप लगा दी, एक चाप नीचे लगाई। अब ओ पे रख के इन चाप को काटते हुए और चाप लगा दी। अब इसी तरह ओ पे रखा, यहां चाप लगाई, यहां लगाई, और इन आर्क को काटते हुए पी पे रखा और ये चाप अब हमने ऐसे काट दिए। अब हमें पॉइंट्स जो मिले, एक तो ये मिला, एक यहां, एक यहां और एक यहां। इन पॉइंट्स को हम ज्वाइन कर देंगे यानी जोड़ देंगे, मिला देते हैं। तो ये हमने इन दोनों को मिलाया और इधर हमने इन दो पॉइंट्स को, यानी इन दोनों बिंदुओं को मिला दिया। अब हमारे पास दो नए पॉइंट आ गए। इसको हम मान लेते हैं ये है O1 और ये मान लेते हैं O2। अब O1 पे हमें रखकर एक सर्कल बनाना है, यानी वृत्त बनाना है, तो ये O1 पे रखा, O तक इसे स्ट्रेच किया और फिर हमने यहाँ से एक वृत्त खींच दिया। जैसे हम नॉर्मल जब टेंजेंट ड्रॉ करते हैं तो करते हैं, सेम उसी ढंग से हम यहाँ भी वृत्त खींचेंगे। अब O2 पे रखेंगे और फिर हम एक वृत्त और खींचेंगे जो P से पास होगा और O से भी पास होगा, क्योंकि O और P उसके व्यास के अंत बिंदु हैं। ये हो गया। अब जैसे हमने ये दो ड्रॉ किए सर्कल, तो अब हमारे पास नए पॉइंट आ गए, एक ये पॉइंट, एक ये पॉइंट। इसको नेम कर देते हैं A और इसे नाम दे देते हैं B। इसी तरह ये पॉइंट, इसको नाम दे दिया C, और जहां पर अब ये दोनों वृत्त काट रहे हैं, सर्कल्स कट कर रहे हैं, ये पॉइंट हो गया D। अब बस O को यहाँ पर हम D से मिला देते हैं, यानी P को D से, O को नहीं P को D से, तो P को D से मिला दिया और P को अब हम मिला देंगे C से, ये मिल गया। अब हम दूसरे अगर उसको देखें, वृत्त पॉइंट से Q से हम अगर स्पर्श रेखा ड्रॉ कर रहे हैं, तो अब हमने A और Q को मिला दिया और यहाँ पर B और Q को मिला देंगे, तो हमारे पास दोनों पॉइंट से, दोनों बिंदुओं से हमारे पास स्पर्श रेखा आ गई, P से भी और Q से भी। है ना आसान और मजेदार भी। तो इसी टाइप के और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए अपनी एनसीईआरटी बुक से। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक keep practicing and enjoy maths.